हेलो एवरीवन, मेरा नाम है रुद्र प्रताप सिंह और आज के इस मैथमेटिकल सेशन में आपका हर स्वागत करता हूं, जिसके अंदर हम पढ़ने वाले हैं क्लास नाइन्थ के चैप्टर नंबर सिक्स अपने पास में रेखाएँ और कोण का वन शॉट। तो इस चैप्टर को कंप्लीट करेंगे अपन एक बार में, तो चलिए फिर शुरू करते हैं। सबसे पहले अपन देख लेते हैं कि इसके अंदर अपने पास में तीन प्रश्नावलियां होने वाली है, छह पॉइंट एक, छह पॉइंट दो, छह पॉइंट तीन, जिनके अंदर अपन परिचय, समांतर रेखाएं और तिर्यक रेखाओं के बारे में पढ़ेंगे और आखिर में त्रिभुज का कोण योग गुण जो है वो अपन देखेंगे। ठीक है, आगे अपन आते हैं। सबसे पहले अपन स्टार्ट करते हैं अपने टॉपिक से। ठीक है, सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, कुछ बेसिक बातें जो है उनको समझना पड़ेगा, फिर अपन आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम समझेंगे रेखा के बारे में। एक ऐसी लकीर जो दोनों दिशाओं में अनंत तक बढ़ती जाए उसे हम रेखा कहते हैं। ठीक है, तो ये अपने पास में हो जाएगा। मान लीजिए इस रेखा का नाम जो है आपके पास में हम क्या कर लेते हैं, ए बी कर लेते हैं। तो ऐसे में आप यहाँ पे क्या दर्शाएंगे, ये ए है, ये मान लीजिए बी है, तो इसका नामकरण आप ऐसे करेंगे ए बी और इसके ऊपर इस तरह से एरो लगा देंगे। ठीक है, फिर नेक्स्ट है अपने पास में क्या, किरण। रेखा का वह भाग जिसका एक अंत बिंदु हो और वो किरण कहलाता है। रेखा का वह भाग जिसका एक अंत बिंदु हो, तो यहाँ पे आप देख पाओगे कि ये जो है अपने पास में इसका एक अंत बिंदु है और दूसरी दिशा में ही जाती जा रही है, तो ये किरण कहलाएगा। मान लीजिए ये ए है, ये मान लीजिए बी है, तो इसका नामकरण आप क्या करेंगे, ए बी, और उसके ऊपर इस तरह से एरो लगा देंगे, तो ये आपके पास में क्या दर्शाएगा, किरण को दर्शाएगा। फिर नेक्स्ट अपने पास में क्या आ जाता है, रेखाखंड। एक रेखा का वो भाग जिसके दो अंत बिंदु हो वो रेखाखंड कहलाता है। मान लीजिए इसका कोई टुकड़ा ले लिया रेखा का आपने, ठीक है, तो बस वो हो जाएगा। इसके अपने पास में क्या हो जाते हैं, दो अंत बिंदु हो जाते हैं। नाम लीजिए, इसका नामकरण अपन कर देते हैं ए बी, तो इसको आप सिंबॉलिकली कैसे दर्शाएंगे, इस तरह से दर्शाएंगे। ठीक है, ये बातें हो जाती है। अब अपने नाइन्थ क्लास के अंदर एनसीईआरटी ने क्या कर रखा है कि रेखाखंड, रेखा और किरण सबको हम जो है सिंपल ए बी से ही दर्शा रहे हैं। यहाँ तो हम पहचान लेते हैं कि भाई ऊपर जो निशान बना है उसके हिसाब से आप पहचान लोगे कि किरण है कि रेखा है, क्या आपके पास में रेखाखंड है। लेकिन एनसीईआरटी कहता है कि हम इसको ऐसे ही लेंगे और सिचुएशन के हिसाब से हम आइडिया लगा लेंगे अपने पास में क्या रहने वाला है। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर नेक्स्ट अपने पास में क्या होने वाले हैं टॉपिक, सरेख बिंदु और असरेख बिंदु के बारे में अपन को पढ़ना रहेगा। ठीक है, अब मान लीजिए आपके पास में क्या है, कुछ इस तरह से सिचुएशन दे रखी है। मान लीजिए ये तीन बिंदु हैं आपके पास में और इन तीन बिंदु के बारे में कुछ खास बात है अपने पास में। ठीक है, खास बात क्या है, आप क्या देख रहे हैं, ये तीनों बिंदु जो है आपके पास में किसमें है, एक रेखा के ऊपर स्थित है। यदि तीन या अधिक बिंदु एक ही रेखा पर स्थित हो तो वह बिंदु सरेख बिंदु कहलाते हैं। तो ये जो तीन बिंदु आपको दिख रहे हैं ना, ये कैसे हैं, सरेख बिंदु हैं, क्योंकि ये एक ही रेखा पर स्थित है। लेकिन आप देखिए अपने पास में एक बिंदु ये हो जाता है, एक बिंदु ये हो जाता है और एक बिंदु ये हो जाता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ये दो बिंदु जो है ये तो इस रेखा पर स्थित है, लेकिन ये तीसरा वाला नहीं है। यदि तीन या अधिक बिंदु एक सीधी रेखा पर स्थित नहीं हो तो वह असरेख बिंदु कहलाते हैं। तो ये तीन बिंदु क्या हो जाएंगे, असरेख, एज सिंपल एज दैट। इतना ही थ्योरी है इसके अंदर और कुछ नहीं है। ठीक है, फिर नेक्स्ट अपने पास में आते हैं कोण के बारे में। अब कोण को अपन कैसे समझेंगे, उदाहरण के तौर पे यहाँ पे देखेंगे। मान लीजिए आपके पास में क्या है, आ, ये एक किरण हो जाती है और ये अंत बिंदु है और यहीं से एक और किरण आपके पास में आ जाती है। अब जरा देखना, जब दो किरणें एक ही अंत बिंदु से प्रारंभ होती है, एक ही अंत बिंदु से प्रारंभ हो रही है दो किरणें, तो एक कोण बनाती है। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे ये दोनों जो है क्या बना रही हैं, एक कोण बना रही है। मान लीजिए ये ओ है, ये मान लीजिए ए है, ये मान लीजिए आपके पास में बी है। तो दो किरणें हैं ओ ए और ओ बी, और एक ही अंत बिंदु से प्रारंभ हो रही है, तो ऐसे में वो एक कोण बनाती है। कोण को बनाने वाली दोनों किरणों किरणें कोण की भुजाएँ कहलाती हैं। तो ये जो दोनों किरणें हैं ना, ये क्या कहलाएँगी, कोण की भुजाएँ कहलाएँगी, इंग्लिश में आर्म्स या साइड्स कहलाती हैं। और वह उभयनिष्ठ अंत बिंदु, ये जो ओ है ना बिंदु ओ, उभयनिष्ठ अंत बिंदु कोण का शीर्ष कहलाता है, ठीक है। इस ओ की बात कर रहे हैं, ये आपके पास में क्या कहलाता है, शीर्ष कहलाता है या फिर वर्टेक्स कहलाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अपन। नेक्स्ट टॉपिक जो है अपने पास में वो क्या है, कोणों के प्रकार। अपने पास में अलग अलग तरह के कोण होने वाले हैं, उनके बारे में अपन स्टडी करेंगे। सबसे पहला अपने पास में क्या है, न्यून कोण, जिसको अपन कहते हैं अक्यूट एंगल। इसका माप जीरो डिग्री या उससे बड़ा, लेकिन नब्बे डिग्री से जो है आपके पास में छोटा होता है। तो ये दिखने में कैसा है, कुछ इस तरह का आपके पास में हो जाएगा। जीरो से नब्बे के बीच में थीटा जो है अपने पास में कोण हो जाएगा, तो थीटा का वैल्यू जो है क्या हो जाएगा, नब्बे से छोटा लेकिन जीरो डिग्री से बड़ा। नेक्स्ट है अपने पास में समकोण, जिसको अपन राइट एंगल कहते हैं। इसका माप ठीक नब्बे डिग्री होता है। तो एग्जैक्टली ये वाला जो कोण है ना, जिसमें आपके पास में ये नब्बे डिग्री हो, उसको अपन क्या कहते हैं, समकोण कहते हैं। फिर नेक्स्ट अपने पास में अधिक कोण, ऑब्ट्यूस एंगल, इसका माप नब्बे डिग्री से अधिक और एक सौ अस्सी डिग्री से कम होता है, ठीक है। नब्बे डिग्री से तो अधिक लेकिन 180 डिग्री से छोटा, तो ये वाली सिचुएशन है। यहाँ पे थीटा जो है कोण को दर्शा रहा है, जो कि 180 डिग्री से तो छोटा है लेकिन 90 डिग्री से बड़ा है। ये आपके पास में क्या हो जाता है, अधिक कोण हो जाता है। नेक्स्ट अपने पास में क्या है, ऋजु कोण, स्ट्रेट एंगल, इसका माप ठीक 180 डिग्री होता है। तो ये वाला जो कोण आपके पास में बन रहा है ना, ये वाला कोण, ये कितना है, 180 डिग्री है। फिर नेक्स्ट अपने पास में क्या, प्रतिवर्ती कोण, इसको वृहद कोण या फिर रिफ्लेक्स एंगल भी अपन कहते हैं। इसका माप 180 डिग्री से बड़ा लेकिन 360 डिग्री से छोटा होता है। तो जरा देखिए कौन से वाले कोण की बात कर रहे हैं हम, इस वाले कोण की बात कर रहे हैं, ठीक है। ये वाला जो थीटा है, तो ये जो थीटा है ना, ये 360 डिग्री से तो छोटा है लेकिन 180 डिग्री से जो है बड़ा होता है, इसको अपन रिफ्लेक्स एंगल कहते हैं। नेक्स्ट है अपने पास में क्या, संपूर्ण कोण, कंप्लीट एंगल, इसका माप ठीक 360 डिग्री होता है। मान लीजिए आपको इस बिंदु पे कंप्लीट एंगल चाहिए, तो ये आपके पास में ये पूरा एंगल जो है ये हो जाएगा कितना, 360 degree, as simple as that, ठीक है, ये हो गया। फिर नेक्स्ट अपन आते हैं, नेक्स्ट टॉपिक जो अपन को पढ़ना रहेगा वो है कॉम्प्लीमेंट्री angles और सप्लीमेंट्री angles. हिंदी में कहेंगे पूरक कोण और संपूरक कोण। यदि दो कोणों का योग 90 डिग्री के बराबर हो तो ऐसे कोण जो अपने पास में क्या कहलाते हैं, पूरक कोण कहलाते हैं। उदाहरण के तौर पे देखिए, जैसे कि आपके पास में 50 डिग्री हो जाएगा और 40 डिग्री हो जाएगा, इनका योग जो है किसके बराबर है, 90 डिग्री के। तो 50 और 40 जो है क्या कहलाएँगे अपने पास में, पूरक कोण कहलाएँगे, ठीक है। इसी तरह आपके पास में 60 डिग्री 30 डिग्री हो जाएगा, वो भी पूरक कोण का उदाहरण है। फिर नेक्स्ट अपने पास में क्या है, संपूरक कोण है, सप्लीमेंट्री angles. यदि दो कोणों का योग एक डिग्री के बराबर हो तो ऐसे कोण संपूरक कोण कहलाते हैं। उदाहरण के तौर पे देखा जाए तो 150 डिग्री और 30 डिग्री, तो इनका योग जो है वो किसके बराबर है, 180 डिग्री के बराबर है। तो ऐसे में ये किसका उदाहरण है, संपूरक कोण का उदाहरण हो जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, आगे अपने पास में जो नेक्स्ट टॉपिक अपन को पढ़ना रहेगा वो है आसन कोण, जिसको कि अपन क्या कहते हैं, एडजेसेंट एंगल। सिंपल भाषा में अगर समझे ना तो अगल बगल वाले जो कोण होते हैं वो अपने पास में क्या कहलाते हैं, एडजेसेंट एंगल या फिर आसन कोण कहलाते हैं। अपन इसकी जो लैंग्वेज है इसके ऊपर बाद में जाएंगे, मैं पहले आपको ऐसे ही समझाता हूँ, ठीक है। मान लीजिए आपके पास में एक कोण तो ये हो जाता है, ठीक है, और एक और कोण है आपके पास में कुछ इस तरह से, ठीक है। तो मान लीजिए ये तो आपके पास में बिंदु ओ है, ये आपके पास में किरण ओ ए हो जाएगा, ये किरण ओ बी हो जाएगा और ये किरण ओ सी हो जाएगा। तो यहाँ पे दो कोण बन रहे हैं आपके पास में, एक तो ये वाला कोण बन रहा है और एक ये वाला कोण बन रहा है। तो ये दोनों कोण जो है क्या है, आसन कोण है। अब जरा यहाँ पे देखो अगल बगल वाले एंगल और कुछ नहीं, दो कोण आसन कोण कहलाते हैं यदि उनमें एक उभयनिष्ठ शीर्ष हो, उभयनिष्ठ शीर्ष हो, दोनों कोणों का एक ही शीर्ष है ओ, एक उभयनिष्ठ भुजा हो, तो देखो ये वाली जो है उभयनिष्ठ भुजा है, इस वाले कोण में भी है और इस वाले कोण में भी है, और उनकी वो भुजाएं जो उभयनिष्ठ नहीं है, ये वाली भुजाएं जो उभयनिष्ठ नहीं है, उभयनिष्ठ भुजा के विपरीत ओर स्थित होती है। जो उभयनिष्ठ भुजा है ना, ये है उभयनिष्ठ भुजा, उसके विपरीत ओर स्थित है। तो देखो ना, एक इस तरफ है और एक इस तरफ है, तो ये अपने पास में आसन कोण कहलाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं अपन, वो है अपने पास में क्या, शीर्षोभिमुख कोण या फिर वर्टिकली ऑपोजिट एंगल। बहुत ही सिंपल होता है अपने पास में। मान लीजिए आपके पास में दो रेखाएं जो हैं कुछ इस तरह से एक दूसरे को किसी बिंदु ओ पे, मान लीजिए बिंदु ओ है उसके ऊपर प्रतिच्छेद कर रही है, तो आप यहाँ पे क्या देख रहे हो कि ये वाला कोण बन रहा है, ये कोण बन रहा है, ये कोण बन रहा है और ये कोण बन रहा है। तो ऐसे में आप क्या बोलोगे कि ये कोण और ये कोण जो है बराबर होंगे, इसका कारण क्या है, शीर्षोभिमुख कोण। और ये वाला जो कोण है और ये वाला जो कोण है ये भी बराबर होंगे, शीर्षोभिमुख कोण, वर्टिकली ऑपोजिट एंगल। सिंपल सी कॉन्सेप्ट है और कुछ खास नहीं है। नेक्स्ट अपने पास में क्या है, कोणों का रैखिक युग्म या फिर लीनियर पेयर ऑफ एंगल्स। देखो हमने आसन कोण के बारे में क्या पढ़ा था, अगल बगल वाले कोण। अगर आसन कोणों का योग 180 डिग्री हो तो वो अपने पास में क्या कहलाते हैं, लीनियर पेयर ऑफ एंगल्स या फिर कोणों का रैखिक युग्म। उदाहरण के तौर पे अपन ये लैंग्वेज जो है इसको अपन बाद में पढ़ेंगे, पहले आप यहाँ पे समझिए। मान लीजिए आपके पास में कुछ इस तरह से सिचुएशन दी हुई है, तो ये वाला कोण हो जाएगा और ये वाला कोण हो जाएगा, तो ये दोनों क्या है, आसन कोण है। और ये दोनों आसन कोण जो है किसके ऊपर स्थित है, एक सीधी रेखा के ऊपर स्थित है। तो ऐसे में इस कोण का और इस कोण का जो माप है, कुल मिला के जो वैल्यू आपके पास में आएगा वो कितना आएगा, 180 डिग्री आएगा। तो ये रैखिक युग्म कहलाएंगे, ठीक है। यदि दो आसन कोणों का योग 180 डिग्री हो तो वे कोणों का एक रैखिक युग्म बनाते हैं। मुझे कैसे पता 180 है, सीधी रेखा के ऊपर कोण है, सीधी रेखा पर स्थित कोण 180 डिग्री होता है, उस बात से अपन कह सकते हैं। तो ये एंगल एक मान लीजिए, ये एंगल दो मान लीजिए, तो आप कहेंगे कि एंगल एक प्लस एंगल दो बराबर 180 डिग्री है, रैखिक युग्म, ठीक है।
नेक्स्ट अपन आते हैं रैखिक युग्म अभिग्रहित लीनियर पेयर एक्सियम्स। अपने पास में कुछ एक्सियम्स रहने वाले हैं, वो क्या है जरा समझते हैं। सबसे पहला है 6.1, यदि एक किरण एक रेखा पर खड़ी हो, मान लीजिए आपके पास में ये एक रेखा है और एक किरण जो है उस रेखा के ऊपर खड़ी हो, तो इस प्रकार बने दोनों आसन कोणों का योग, तो इस प्रकार ये दो आसन कोण बन रहे हैं, कोण एक और कोण दो, दोनों आसन कोणों का योग कितना हो जाएगा, 180 डिग्री हो जाएगा। बस इतना सा ही आपके पास में ये अभिग्रहित कह रहा है। अब 6.2 जो अभिग्रहित है वो क्या कह रहा है, यदि दो आसन कोणों का योग 180 डिग्री है, मान लीजिए आपके पास में दो आसन कोण दे रखे हैं, एक तो कोण ये दे रखा है और एक कोण ये दे रखा है, मान लीजिए ये कोण तीन है, ये मान लीजिए कोण चार है, आपको कह रखा है कि कोण तीन प्लस कोण चार बराबर 180 डिग्री है। यदि दो आसन कोणों का योग 180 है तो उनकी अउभयनिष्ठ भुजाएँ, देखो ये उभयनिष्ठ है, कॉमन है, ये मान लीजिए बिंदु ओ है, ये मान लीजिए ए है और ये मान लीजिए बी है, तो ये जो ओ ए है ये भी भुजा है, ओ बी है ये भी भुजा है, तो ओ ए और ओ बी क्या है, अउभयनिष्ठ भुजाएँ हैं, तो उनकी अउभयनिष्ठ भुजाएँ एक रेखा बनाती हैं, ठीक है, ये बात अपन कह सकते हैं, एज सिंपल एज that. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब अपने पास में प्रमेय 6.1 है क्या कहता है, यदि दो रेखाएँ परस्पर प्रतिच्छेद करती हैं, मान लीजिए ये दो रेखाएँ हैं आपके पास में और ये जो है एक दूसरे को प्रतिच्छेद करती हैं इस तरह से, तो शीर्षोभिमुख कोण बराबर होते हैं। हमने ये चीज पहले ही पढ़ ली, तो ये वाला कोण और ये वाला कोण बराबर होगा, ये कोण और ये वाला कोण जो है ये भी बराबर हो जाएगा। इतना ही कॉन्सेप्ट है और कुछ खास नहीं है। ठीक है, हम इसके सिद्ध करने वाले पार्ट पे अभी नहीं जा रहे हैं, हम अभी समझने वाले पार्ट पे जा रहे हैं, बट डायरेक्टली लेंगे अपन। ठीक है, ऑल राइट, अब हम आते हैं प्रश्नावली 6.1 के कुछ क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लेते हैं। अपने पास में उदाहरण नंबर दो है, वो अपने पास में क्या कहता है जरा समझने की कोशिश करते हैं। आकृति 6.10 में जो कि ये है, किरण OS, यहाँ पे देखेंगे किरण OS रेखा POQ पर खड़ी है, तो ये देखो रेखा POQ है और ये जो आपके पास में दिख रहा है ना, ये आपके पास में क्या है, किरण OS है, ये वाली। किरण OR और OT क्रमशः एंगल POS और एंगल SOQ के समद्विभाजक है। तो OR जो है किसके समद्विभाजक है, यहाँ पे देखेंगे अपन, ये देखना OR जो है, ये OR है आपके पास में, ये किसके समद्विभाजक है, कोण POS के, POS यानी कि ये देखो ये दो डैश बना रखे ना, मतलब ये दोनों कोण जो है बराबर हो जाएँगे। फिर नेक्स्ट देखिए OT जो है वो एंगल SOQ के समद्विभाजक है, OT, ठीक है, तो अपने पास में OT कहाँ पे है, ये देखो ये रहा OT, तो OT जो है एंगल SOQ, SOQ यानी कि ये वाला और ये वाला कोण जो है ये बराबर हो जाएगा। ये बात तो जो है आपके पास में कह रहे हैं। यदि एंगल POS बराबर X है, यहाँ पे देखेंगे ओ एस ये पूरा का पूरा कोण जो है किसके बराबर है, एक्स के बराबर है। तो यहाँ पे आप एक चीज समझिए ना कि जब पूरा का पूरा कोण एक्स के बराबर है तो ये समद्विभाजक है, तो पूरा एक्स है तो ये उसका आधा और ये भी उसका आधा, यानी कि ये कितना हो जाएगा एक्स बटे दो, और ये वाला कोण जो है ये भी कितना हो जाएगा एक्स बटा दो। तो एंगल आर ओ टी ज्ञात कीजिए, हमें क्या करना है, आर ओ टी निकालना है। आर ओ टी ये वाला जो कोण है ना आपको ये वाला निकालना रहेगा। अब कैसे करेंगे, ज़रा यहाँ पे देखिए, मैं इसको हटा देता हूँ। सबसे पहले तो आप यहाँ पे देखिए अपने पास में छोटा छोटा सा अपन फिगर ड्रॉ कर लेते हैं ताकि आपको थोड़ी सी क्लैरिटी आ जाए कि अपन जो है यहाँ पे क्या डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, मान लीजिए सबसे पहले तो आपके पास में क्या है, ये वाली है पी ओ और क्यू। ठीक है, यहाँ पे आपके पास में क्या है, ये एस हो जाएगा। तो एंगल पी ओ एस कितना देर का है आपको, एक्स देर का है। ठीक है, ये वाला एंगल कितना हो जाएगा फिर, देखिए टोटल ये आपके पास में कितना है, एक सीधी रेखा है, सीधी रेखा पे कोण कितना होता है 180 डिग्री, तो ये वाला कोण प्लस ये वाला कोण 180 हो जाएगा, ये एक्स है तो ये कितना हो जाएगा 180 माइनस एक्स आपके पास में हो जाएगा। आई होप ये बात आपको आइडिया लग रहा होगा। अब यहाँ पे ये समद्विभाजक था तो टोटल एक्स था तो उसका आधा आधा हो गया, एक्स बटे दो और एक्स बटे दो। अब ये वाला जो कोण है ना एस ओ क्यू, ये कितना है टोटल 180 माइनस एक्स, ये कोण पूरा 180 माइनस एक्स है और ये दोनों बराबर है, तो ये 180 माइनस एक्स के आधे आधे हो जाएंगे। 180 माइनस एक्स का आधा जो है वो देखो कितना होगा, कैसे निकालोगे, ये देखो 180 माइनस एक्स का आधा मतलब पूरे को एक बटा दो से गुणा कर दो, तो 180 गुणा एक बटा दो हो जाएगा 90, एक्स को एक बटा दो से गुणा करोगे तो क्या आ जाएगा 90 माइनस एक्स बटा दो। तो ऐसे में ये वाला जो कोण है आपके पास में ये कितना हो जाएगा नब्बे, नब्बे माइनस एक्स बटा दो, और ये वाला कोण जो है ये भी कितना हो जाएगा नब्बे माइनस एक्स बटा दो। ये चीज आपके पास में आ जाएगी। ठीक है, आई होप यहाँ तक की बात समझ में आई होगी। अब हमें क्या निकालना था, एंगल आर ओ टी निकालना है। तो अब जरा यहाँ पे देखोगे आप, ठीक है, अब एंगल आर ओ टी वो अपने पास में किसके बराबर है, ये देखो ये है R O T, R O S plus S O T. तो आप यहाँ पे बोलोगे angle R O S plus angle S O T. अब एंगल आर ओ एस का वैल्यू अभी भी अपन ने कितना निकाला, एक्स बटा दो, तो यहाँ पे आप लिख लेंगे एक्स बटा दो। और एंगल एस ओ टी जो है उसका वैल्यू अपन ने कितना निकाला अभी अभी, ये रहा एस ओ टी नब्बे माइनस एक्स बटा दो, तो यहाँ पे आप लिखेंगे नब्बे माइनस एक्स बटा दो। ठीक है, ये एंगल एस ओ टी का वैल्यू है। एक्स बटा दो से एक्स बटा दो कट जाएगा तो फाइनल आपके पास में क्या आ जाएगा नब्बे डिग्री। तो एंगल आर ओ टी जो है वो आपके पास में कितना आ चुका है, नब्बे डिग्री आ चुका है। यही हमको निकालना था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं ऊपर।
नेक्स्ट अपन आते हैं किस पे, प्रश्नावली 6.1 प्रश्न एक पे अपने पास में क्या लिखा है, आकृति में रेखाएँ ए बी और सी डी बिंदु ओ पर प्रतिच्छेद करती हैं, ठीक है। तो रेखाएँ कौन कौन सी है, एक तो ये है ए बी और एक ये है सी डी, ये एक दूसरे को बिंदु ओ पे प्रतिच्छेद कर रही है, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। यदि angle A O C plus angle B O E जो है वो आपके पास में कितना दिया हुआ है, सत्तर डिग्री देर का है, ठीक है। Angle A O C plus angle B O E, अब देखो यहाँ पे ए ओ सी कौन सा है, ये वाला एंगल है angle A O C, B O E कौन सा है, ये वाला हो जाएगा आपके पास में एंगल बी ओ ई। इन दोनों कोणों का योग कितना है, सत्तर है, और एंगल बी ओ डी कितना है, चालीस डिग्री। अब यहाँ पे देखो बी ओ डी यानी कि ये वाला जो कोण है ये कितना हो जाएगा, चालीस डिग्री हो जाएगा। तो एंगल बी ओ ई और प्रतिवर्ती एंगल सी ओ ई ज्ञात करना है। स्टेप बाय स्टेप चलते हैं। सबसे पहले अपन एंगल बी ओ ई ज्ञात करेंगे। बी ओ ई यानी कि ये वाला जो कोण है ना, ये आपको निकालना रहेगा। कैसे निकालेंगे, सबसे पहले तो आप यहाँ पे देखिए कि अपने पास में मान लीजिए ये वाला क्या है आपके पास में कोण एक है, ये मान लीजिए आपके पास में क्या है कोण दो है, ये मान लीजिए आपके पास में क्या है कोण तीन है। सिंप्लिसिटी के लिए अपन नहीं कर लिया। आप यहाँ पे अपने पास में बोलेंगे कि कोण एक और कोण दो जो है ना वो बराबर होंगे। इसका कारण क्या है, शीर्षोभिमुख कोण। तो आप यहाँ पे सबसे पहले बोलेंगे कि कोण एक बराबर है कोण दो के और वो दोनों ही बराबर होंगे चालीस डिग्री के। इसका कारण शीर्षोभिमुख कोण है, आपको यहाँ पे लिख लेना है। तो ऐसे में एंगल दो बराबर कितना आ चुका है, चालीस डिग्री, ठीक है। अब जरा यहाँ पे आप गौर से देखना कि एंगल दो प्लस एंगल तीन जो है क्वेश्चन ने कितना दे रखा है, सत्तर डिग्री। तो एंगल दो प्लस एंगल तीन बराबर कितना हो जाएगा, सत्तर डिग्री। एंगल दो का वैल्यू तो कितना है, चालीस डिग्री प्लस एंगल तीन बराबर है किसके, सत्तर डिग्री के। तो ऐसे में एंगल तीन का वैल्यू कितना आ जाएगा, चालीस को उस तरफ ले जाओ, सत्तर माइनस चालीस यानी कि तीस डिग्री जो है आपके पास में आंसर आ जाएगा। एंगल तीन, अब एंगल तीन अपने पास में क्या है, B O E, B O E. Therefore आप क्या बोलोगे, एंगल बी ओ ई जो है वो अपने पास में कितना आ जाएगा, तीस डिग्री आ जाएगा। तो ये एक अपने पास में आंसर आ चुका है। अब नेक्स्ट हमें क्या करना है, आगे सॉल्व करेंगे। आगे हमें प्रतिवर्ती कोण बी ओ ई निकालना है। अब ये प्रतिवर्ती कोण बी ओ ई जो है दिख कहाँ पे रहा है, सबसे पहले यहाँ पे देखो बी ओ ई तो ये है, हमें प्रतिवर्ती कोण बी ओ ई निकालना है, मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक ये वाला कोण निकालना है। तो जब भी आपको प्रतिवर्ती कोण नहीं, प्रतिवर्ती कोण सी ओ ई हमें निकालना रहेगा। यहाँ पे देखेंगे सी ओ ई, सी ओ ई ये है आपके पास में सी ओ ई, ये वाला कोण सी ओ ई है। हमें प्रतिवर्ती निकालना है, तो हमें पता है प्रतिवर्ती कोण जो होता है जो भी वो किसके बराबर होता है, तीन सौ साठ माइनस वो कोण। अब वो कोण यहाँ पे कौन सा है, सी ओ ई है। तो पहले हमें ये वाला कोण जो है वो ज्ञात करना रहेगा। मान लीजिए आपके पास में ये कोण कितना है, कोण चार है।
अब यहाँ पे देखिए ए बी जो है एक सीधी रेखा है, तो सीधी रेखा पे स्थित कोण का योग जो है वो कितना होता है 180 डिग्री। तो आप क्या बोलोगे अब अपने पास में कि एंगल दो प्लस एंगल तीन प्लस एंगल चार बराबर हो जाएगा 180 डिग्री। यहाँ पे कारण लिखेंगे सीधी रेखा पे स्थित कोण। एंगल दो प्लस एंगल तीन का वैल्यू कितना है आपके पास में 70 डिग्री, तो यहाँ पे आप लिखेंगे 70 डिग्री प्लस एंगल चार बराबर है 180 डिग्री के। 70 डिग्री को सीधे हाथ पे ले जाओ तो एंगल चार का वैल्यू कितना आ जाएगा 110 डिग्री। यानी कि ये क्या है अपने पास में कोण सी ओ ई जो है वो 110 डिग्री आ चुका है। अब हमें क्या करना है, प्रतिवर्ती कोण निकालना है। तो आप यहाँ पे लिखेंगे प्रतिवर्ती एंगल सी ओ ई वो बराबर हो जाएगा अपने पास में किसके, 360 माइनस कोण सी ओ ई। अब 360 तो एज इट इज लिख दो और सी ओ ई का वैल्यू कितना निकाला था 110, तो यहाँ पे आपके पास में कितना आ जाएगा 250 डिग्री। ये फाइनल आंसर आ जाएगा प्रतिवर्ती कोण सी ओ ई का। तो, तो इस तरह से अपन जो है यहाँ पे ये क्वेश्चन करने वाले हैं। आई होप ये क्लियर है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अपन, एक बार कंप्लीट लुक देख लीजिए। नेक्स्ट अपने पास में क्या है, प्रश्न नंबर दो है, वो अपने पास में क्या लिखा है, आकृति में रेखाएँ एक्स वाई और एम एन बिंदु ओ पर प्रतिच्छेद करती हैं। रेखाएँ एक्स वाई और एम एन जो है ये आपके पास में क्या है, बिंदु ओ है, इसके ऊपर प्रतिच्छेद करती है। यदि कोण पी ओ वाई जो है 90 डिग्री है, तो यहाँ पे देखेंगे पी ओ वाई यानी कि ये वाला जो कोण है ये कितना है 90 डिग्री है, और ए अनुपात बी जो है वो कितना है दो अनुपात तीन है। ये वाला जो है ना ए और ये जो बी है इनका अनुपात दे रखा है, तो सी जो है हमें ज्ञात करना रहेगा, यानी कि ये वाला जो सी है ना ये अपन को ज्ञात करना रहेगा। तो चलिए करते हैं। सबसे पहले आप यहाँ पे देखिए कि ए अनुपात बी जो है दो अनुपात तीन दे रखा है, तो ऐसे में हम अनुपात को खोलना जानते हैं। तो ए बराबर क्या आ जाएगा अपने पास में, एक्स ले ले, ठीक है, एक्स के साथ खोल लेते हैं, और बी बराबर आपके पास में क्या आ जाएगा यहाँ पे, बी बराबर आपके पास में आ जाएगा तीन वाई। अब जरा यहाँ पे देखिए कि एक्स वाई जो एक सीधी रेखा है, तो कोण बी प्लस कोण ए प्लस ये 90 डिग्री किसके बराबर होगा 180 डिग्री, और इसका कारण क्या हो जाएगा, सीधी रेखा पे स्थित कोण का योग 90 डिग्री होता है। तो आप क्या बोलोगे, कोण ए प्लस कोण बी प्लस 90 डिग्री बराबर है किसके, 180 डिग्री के, और यहाँ पे कारण लिखोगे, ठीक है। कोण ए का वैल्यू कितना है आपके पास में दो एक्स है, कोण बी का वैल्यू कितना है आपके पास में तीन एक्स हो जाएगा, ठीक है, प्लस और ये 90 जो है अपन क्या करते हैं इसको सीधे हाथ पे अपन ले जाते हैं, ठीक है। तो 180 माइनस नब्बे कितना हो जाएगा आपके पास में 90 डिग्री हो जाएगा। दो एक्स प्लस तीन एक्स कितना हो जाएगा, पाँच एक्स बराबर नब्बे डिग्री हो जाएगा। पाँच इस तरफ गुणा में है उस तरफ जाएगा तो भाग में हो जाएगा नब्बे बाय नब्बे बटे पाँच बराबर अट्ठारह। तो x का वैल्यू कितना आ चुका है, 18 डिग्री आ चुका है। ये x का वैल्यू है, तो ऐसे में कोण b और कोण a का वैल्यू निकाल सकते हैं। तो आप यहाँ पे क्या बोलोगे, देयरफॉर कोण b का जो वैल्यू है अपने पास में वो कितना है, तीन गुणा x है, तीन गुणा अट्ठारह यानी कि अट्ठारह त्रिया चौपन डिग्री जो है आपके पास में आंसर आ जाएगा। इस तरह से अपन करने वाले हैं।
क्वेश्चन ने तो हमें क्या बोला था, सी का वैल्यू निकालना है। अब कैसे निकालें, जरा यहाँ पे देखेंगे आपके पास में कि ये जो एम एन है ना, ये आपके पास में क्या है, एक सीधी रेखा है, और एम एन के ऊपर जो है यहाँ पे दो कोण आपको दिखाई पड़ेंगे। कौन कौन से, एक तो ये वाला कोण दिखाई पड़ेगा बी और एक ये वाला कोण दिखाई पड़ेगा सी। तो आप क्या देख रहे हो, सीधी रेखा पे स्थित कोण जो होते हैं वो उनका योग कितना होता है, 180 डिग्री, या तो ऐसे बोल लो। दूसरा तरीका क्या है, कोण बी और कोण सी जो है आपके पास में रैखिक युग्म है, और रैखिक युग्म का योग जो है वो कितना होता है, 180 डिग्री होता है। तो इन दोनों ही बातों से आप जो है इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे क्या लिखेंगे कि कोण बी प्लस कोण सी बराबर है 180 डिग्री, रैखिक युग्म लिख लीजिएगा। कोण बी का वैल्यू कितना है भाई, अभी अपने निकाला चौपन डिग्री, तो यहाँ पे आप लिखेंगे चौपन डिग्री प्लस कोण सी बराबर है 180 डिग्री के। अब यहाँ पे आप क्या करिए, इस चौपन डिग्री को उधर ले जाइए, तो कोण सी का वैल्यू कितना हो जाएगा, 180 माइनस चौपन डिग्री, तो 126 डिग्री जो है आपके पास में कोण सी का वैल्यू आ जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से जो अपन यहाँ पे इस क्वेश्चन को करेंगे। सिंपल सा है, एक बार कंप्लीट लुक देख लीजिए, आगे बढ़ते हैं। अब हम आते हैं प्रश्न नंबर तीन पे। वो अपने पास में क्या लिखा है जरा समझने की कोशिश करते हैं। आकृति में यदि P कोण PQR, अब देखेंगे अपन यहाँ पे कोण PQR जो है कौन सा है, बराबर है कोण PRQ के। कोण PQR यानी कि ये वाला जो कोण है ना, ये बराबर है किसके, कोण PRQ के, यानी कि ये वाला कोण। तो ये दोनों कोण जो है अपने पास में क्या है, बराबर है। तो सिद्ध कीजिए कि कोण PQS बराबर कोण PRT होगा। तो हमें सिद्ध करना है कि कोण PQS यानी कि ये वाला बराबर होगा किसके, कोण PRT के। ये हमें सिद्ध करना है। ये पर्पल वाले जो है दोनों, इनको बराबर सिद्ध हमें करना रहेगा। कैसे करेंगे तो चलिए यहाँ पे देखते हैं। सिंपल है, ज़्यादा कोई खास डिफिकल्ट नहीं है अपने पास में। सबसे पहले आप यहाँ पे देखिए, ये अपने पास में क्या है, एक सीधी रेखा है, ठीक है। तो ये दोनों कोण जो है क्या बना रहे हैं, रैखिक युग्म बना रहे हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पे क्या बोलेंगे अपने पास में उपपत्ति में, कोण PQR प्लस कोण PQS, कोण PQR प्लस कोण PQS बराबर होगा 180 डिग्री के कारण रैखिक युग्म हो जाएगा। और मान लीजिए ये समीकरण नंबर एक है। फिर दूसरी बात आप यहाँ पे क्या बोलेंगे अपने पास में कि कोण PRQ प्लस कोण PRT, ये भी रैखिक युग्म बना रहा है, तो कोण PRQ प्लस कोण PRT, इनका योग जो है वो भी कितना हो जाएगा 180 डिग्री, ये रैखिक युग्म हो जाएगा। और मान लीजिए ये समीकरण नंबर दो है। अब समीकरण नंबर एक और दो से अपन क्या है हल करेंगे। समीकरण एक तथा समीकरण दो से आप क्या कह सकते हो कि ये वाला हिस्सा जो है ये भी 180 के बराबर है, ये जो है पूरा ये भी 180 के बराबर है, तो ये दोनों आपस में बराबर होगा। देयरफॉर कोण PQR जो है अपने पास में वो किसके बराबर हो जाएगा, सॉरी कोण PQR प्लस कोण PQS वो बराबर है 180 के, लेकिन 180 इसके बराबर है, कोण PRQ प्लस कोण पी आर टी, ये आपके पास में आ जाएगा। अब नेक्स्ट यहाँ पे देखिए कि कोण पी क्यू आर और पी आर क्यू तो बराबर है, पी क्यू आर और पी आर क्यू तो बराबर है, तो अतः आप यहाँ क्या कहेंगे कि कोण पी क्यू एस बराबर है किसके, कोण पी आर टी के, और यही हमें सिद्ध करना था। इस तरह से अपना फाइनल आंसर जो है यहाँ पे आ जाएगा। तो एक बार कंप्लीट लुक यहाँ पे देख लीजिए, इस तरह से अपन जो है चीज़ों को करने वाले हैं। आगे बढ़ते हैं अपन नेक्स्ट। आगे अपने पास में है प्रश्न नंबर पाँच, वो क्या लिखा है, आकृति में पी ओ क्यू एक रेखा है, ठीक है, पी ओ क्यू एक रेखा है। अब जैसी रेखा दे दी तो हमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। अब आगे देखो क्या लिखा है अपने पास में, किरण ओ आर रेखा पी क्यू पर लंब है। किरण ओ आर जो है रेखा पी क्यू पर लंब है, यानी कि ये 90 डिग्री का कोण बनाता है, ये हमें देखने को यहाँ पे मिल रहा है। किरणों ओपी और ओ आर के बीच में ओ एस एक अन्य किरण है। किरणों ओपी और ओ आर, देखो यहाँ पे ओपी का है अपने पास में ये रहा, ओपी ये रहा, ओ आर ये रहा। किरणों ओपी और ओ आर के बीच में ओ एस ये रहा, ओ एस एक अन्य किरण है। सिद्ध कीजिए कि एंगल आर ओ एस जो है वो इसके बराबर हो जाएगा अपने पास में एक बटा दो angle Q O S. Q O S कौन सा है, देखो क्यू ओ एस यानी कि ये पूरा angle minus P O S, P O P O S यानी कि ये वाला एंगल। तो इस पूरे एंगल में से ये अगर घटाओगे और उसका आधा करोगे तो वो किसके बराबर होगा, एंगल आर ओ एस के, ये वाला एंगल, ठीक है। तो काफ़ी चीज़ें कॉम्प्लिकेटेड है, तो हम इतना ज़्यादा कॉम्प्लिकेट नहीं करेंगे, हम स्टेप बाय स्टेप चलते हैं। अब देखो जब भी अपन को ये उप ये सिद्ध करने वाला क्वेश्चन होता है ना, तो हम क्या करते हैं, हमें ऐसी सिचुएशन मतलब इसको इसके बराबर लाना है या इसको इसके बराबर लिया हो, एक ही बात है, क्या फर्क पड़ना है। तो आप यहाँ पे देखो ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड क्या लग रहा है, ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड ये है, इसके अंदर अपने पास में कुछ चांस है सॉल्व करने का, तो हम क्या करेंगे, इस सीधे हाथ वाला जो है ना हिस्सा इसको लेंगे। तो आप यहाँ पे क्या बोलेंगे, आर एच एस को अपन पकड़ते हैं। आर एच एस क्या है, एक बटा दो कोण क्यू ओ एस माइनस कोण पी ओ एस, ये आपके पास में है। अब नेक्स्ट आप यहाँ पे देखिए कि कोण क्यू ओ एस का कोण क्यू ओ एस क्या है यहाँ पे, कोण क्यू ओ एस अपने पास में ये है, क्यू ओ एस यानी कि ये पूरा कोण है। इसको आप क्या लिख सकते हो, इसको आप देख सकते हो कि ये कोण प्लस ये 90 डिग्री वाला कोण मिलके बन रहा है, है ना, ये वाला कोण प्लस ये वाला कोण मिला के ही तो आपके पास में ये पूरा का पूरा कोण बनेगा। तो आप ये चीज जाहिर कर देंगे यहाँ पे कि angle R O S plus ये वाला 90 डिग्री। तो आप यहाँ पे क्या लिखेंगे, angle R O S plus 90 degree, ये तो किसका वैल्यू हो चुका है, एंगल क्यू ओ एस का, माइनस एंगल पी ओ एस जो है इसका वैल्यू मुझे अब लिखना रहेगा। अब देखो एंगल पी ओ एस का वैल्यू आप कैसे लिखोगे, जरा यहाँ पे देखना।
Angle P O S, angle P O S कौन सा है? पी ओ एस, बस ये वाला ही है एंगल पी ओ एस। अब एंगल पी ओ एस को तो अपन कुछ नहीं लिख सकते, यहाँ तो एंगल क्यू ओ एस को तो लिख सकते थे, लेकिन एंगल पी ओ एस को कुछ नहीं लिख सकते। तो ऐसे में अपना काम नहीं बनेगा अगर आप इसको कुछ नहीं कर सकते तो। तो थोड़ा सा हमें क्या करना पड़ेगा, अपना दिमाग यहाँ पे ऐसे लगाना पड़ेगा कि हमें एट द एंड प्रूफ क्या करना है, सब कुछ एंगल आर ओ एस में लेके आना है। तो मैं क्या प्लान कर रहा हूँ, जरा मेरे को बताना कि आप ऐसा नहीं कह सकते कि इस पूरे एंगल में से अगर मैं ये वाला एंगल घटा दूं, देखना जरा गौर से, इस पूरे एंगल में से अगर मैं ये वाला एंगल घटा दूं तो मेरे पास में ये एंगल पी ओ एस ही बचेगा ना, बिल्कुल। तो यही तो करना है कि ये माइनस ये बराबर ये, तो एंगल पी ओ एस का जो वैल्यू है वो आप क्या लिख सकते हो अपने पास में, एंगल पी ओ एस का वैल्यू आपके पास में इस तरह से हो जाएगा कि angle P O R, angle P O R minus angle R O S minus angle R O S, ये आपके पास में हो जाएगा। ब्रैकेट को जो है यहाँ पे बंद कर दीजिए। अब नेक्स्ट यहाँ पे देखना कि अगर आपके पास में ये सीधी रेखा है, ये वाला कोण जो है आपके पास में कितना है, 90 डिग्री है, ये वाला कोण आपके पास में 90 डिग्री है, तो ऐसे में ये वाला जो कोण होगा ये भी आपके पास में कितना होगा, 90 डिग्री होगा ना। घटा के देख लो ना, ये टोटल 180 है, 180 में से 90 गया तो ये कितना बचेगा, 90, यानी कि एंगल पी ओ आर का जो वैल्यू है वो कितना है, 90 डिग्री है, तो ये 90 डिग्री होगा। तो बस अब सॉल्व कर लेते हैं अपन, एक बटा दो angle R O S plus नब्बे degree minus angle P O R, और पी ओ आर का वैल्यू कितना है, नब्बे degree, minus minus will become plus angle R O S, ये हो जाएगा। 90 में से 90 जो है आपके पास में कट जाएगा, तो क्या बचा, एक बटा दो ऐसा का ऐसा, angle R O S plus angle R O S कितना हो जाएगा, दो गुना एंगल आर ओ एस। अब आप यहाँ पे क्या करिए, दो से दो जो है उसको कट कर दीजिए, तो दो से दो को कट करेंगे अपन, ठीक है, दो से दो को कट करेंगे तो हमारे पास में सिंपल क्या बच जाएगा, एंगल आर ओ एस जो कि बराबर है किसके, लेफ्ट हैंड साइड के, और यही अपने पास में फाइनल आंसर था। तो इस तरह से जो है अपन यहाँ पे इस क्वेश्चन को हल करने वाले हैं, ठीक है। एक बार कंप्लीट लुक देख लीजिए, अब अपन आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो ये अपन ने प्रश्नावली 6.1 तक का डिस्कशन कर लिया। अब नेक्स्ट अपन क्या करेंगे, प्रश्नावली 6.2 के टॉपिक पे आते हैं। अब वो अपने पास में क्या है यहाँ पे देखेंगे। सबसे पहला अपना टॉपिक है समांतर रेखाएँ। समांतर रेखाएँ बहुत सिंपल सा टॉपिक है अपने पास में, जरा यहाँ पे देखेंगे, ये जो दो रेखाएँ हैं ये समांतर है। कैसे पहचानेंगे, यहाँ देखो, ऐसी रेखाएँ जो कभी एक दूसरे को प्रतिच्छेद ना करे वे समांतर रेखाएँ कहलाती है, वो हमेशा चलती जाएँगी, कभी भी एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करेंगी, ठीक है। ये अपने पास में हो जाती है समांतर रेखाएँ। और अगर वहीं आपके पास में कुछ इस तरह की रेखाएँ हो जो कभी ना कभी एक दूसरे को प्रतिच्छेद करेंगी तो ये समांतर नहीं कहलाती हैं, ठीक है। इतना ही टॉपिक है। अब नेक्स्ट अपने पास में क्या है, तिर्यक रेखा। वह रेखा जो दो या अधिक रेखाओं को भिन्न बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करती है, ठीक है, प्रति करती है, वह तिर्यक रेखा कहलाती है। वह रेखा जो दो या अधिक रेखाओं को भिन्न बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करती है, अलग अलग बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है। मान लो जैसे ये है, ये दो रेखाओं को, एक को यहाँ पे प्रतिच्छेद कर रही है, दूसरे को यहाँ प्रतिच्छेद कर रही है, तो ये तिर्यक रेखा कहलाती है। इतना ही है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब अपने पास में कुछ अभिग्रहित हैं, वो अपन जरा डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, यदि एक तिर्यक रेखा दो समांतर रेखाओं को प्रतिच्छेद करे, मान लीजिए आपके पास में ये दो समांतर रेखाएँ हैं एम और एन, और ये आपके पास में तिर्यक रेखा क्या है, एल है, तो संगत कोणों का प्रत्येक युग्म बराबर होगा। संगत कोणों का प्रत्येक युग्म बराबर होगा, तो संगत कोणों का युग्म कौन कौन सा है, ये वाला कोण बराबर होगा इस वाले कोण के, ये वाला कोण जो है वो बराबर होगा इस वाले कोण के, ठीक है, ये वाला कोण जो है वो बराबर होगा इस वाले कोण के, और ये वाला जो कोण है वो बराबर होगा इस वाले कोण के, ठीक है। तो ये अपने पास में संगत कोणों के युग्म बराबर होते हैं। अब इसकी उल्टी बात आएगी, यदि एक तिर्यक रेखा दो रेखाओं को इस प्रकार प्रतिच्छेद करे कि संगत कोणों का एक युग्म बराबर हो, कोई भी संगत कोणों का एक युग्म जो है आपको अगर बराबर दे दिया जाए, ठीक है, तो दोनों रेखाएँ जो है परस्पर आपके पास में क्या होंगी, समांतर होंगी। तो आप बोलोगे कि ये जो रेखाएँ एम और एन है ये आपके पास में क्या है, समांतर है। अगर कोण बराबर है तो समांतर है, और यहाँ हमने बोला कि अगर समांतर है रेखाएँ तो कोण बराबर है, बस इतनी सी बात है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अपन। यदि एक, अब प्रमेय 6.2 है, यदि एक तिर्यक रेखा दो समांतर रेखाओं को प्रतिच्छेद करे तो एकांतर अंतः कोणों का प्रत्येक युग्म बराबर होता है, ठीक है। मान लीजिए ये एम और एन समांतर दी हुई है, तो ऐसे में एकांतर अंतः कोणों का प्रत्येक युग्म जो है बराबर होगा, ये दोनों बराबर होंगे, ये वाले जो दोनों कोण हैं ये भी आपके पास में बराबर हो जाएँगे, ठीक है। ऑल्टरनेट इंटीरियर angles या फिर एकांतर अंतः कोण जो है वो बराबर हो जाएँगे। अब इसका उल्टा बोलेंगे, अगर आपके पास में एक तिर्यक रेखाएँ हैं, वो दो रेखाओं को प्रतिच्छेद करती हुई जा रही है और एकांतर अंत्य कोणों का एक युग्म जो है आपको बराबर दे रखा है, तो ऐसे में ये दोनों रेखाएँ जो है आपके पास में क्या होगी, समांतर हो जाएँगी, ठीक है। समांतर है तो कोण बराबर है, कोण बराबर है तो समांतर है। नेक्स्ट यहाँ पे देखो प्रमेय 6.4, यदि एक तिर्यक रेखा दो समांतर रेखाओं को प्रतिच्छेद करे तो तिर्यक रेखा के एक ही ओर के अंतः कोणों का प्रत्येक युग्म संपूरक होगा। यानी कि ये दोनों रेखाएँ आपके पास में समांतर दी हुई है, तो ये जो आपके पास में सह अंतः कोण बन रहे हैं ना, इनका युग्म का योग जो है वो कितना होगा, 180 डिग्री होगा, बस इतनी सी बात है। अब इसकी उल्टी बात यहाँ पे हो जाएँगी, यदि एक तिर्यक रेखा दो रेखाओं को इस प्रकार प्रतिच्छेद करेगी, तिर्यक रेखा के एक ही ओर के अंतः कोणों का एक युग्म संपूरक है। मान लीजिए इन दोनों कोण का योग देर का है आपको कितना, 180 डिग्री देर का है, तो आप क्या बोलोगे, दोनों रेखाएँ जो हैं वो आपके पास में क्या है, समांतर है, इतनी सी बात है, ठीक है। इस तरफ कहते हैं कि कोणों का युग्म 180 डिग्री है, तो, समांतर है तो कोणों का युग्म 180 डिग्री है, कोणों का युग्म अगर 100, उनका योग 180 डिग्री है तो रेखाएँ समांतर है, उल्टी बातें चल रही हैं, ठीक है। नेक्स्ट है प्रमेय 6.6, वो क्या कहता है, वह रेखाएँ जो एक ही रेखा के समांतर हो परस्पर समांतर होती है। मान लीजिए आपके पास में क्या बोला कि ये रेखा P है, ये रेखा Q है, ये P और Q जो है वो समांतर है, P और Q जो है वो समांतर है। नेक्स्ट बात आपको बोली कि ये जो Q और R रेखा है ना, ये भी समांतर है, तो P Q के समांतर है, Q R के समांतर है, तो आप यहाँ पे क्या बोलोगे भैया कि P और R जो है वो भी समांतर हो जाएंगी। तो यही है, वे रेखाएं जो एक ही रेखा के समांतर हो परस्पर समांतर होती हैं, इस तरह से, ठीक है। अब हम कंप्लीटली रेडी हैं, सारी थ्योरी अपन ने देख ली है, अब हम कंप्लीटली रेडी हैं। प्रश्नावली 6.2 के कुछ क्वेश्चंस अपन करेंगे यहाँ पे। सबसे पहले उदाहरण नंबर 6 आता है। आकृति में ए बी जो है वो समांतर दे रखा है आपको किसके, सी डी के। तो यहाँ पे देखेंगे ए बी समांतर है सी डी के, तो ये आपके पास में ए बी है और ये आपके पास में क्या है, सी डी है, ठीक है। सी डी इतना सा ही है पर इसको अपन ने एक्सटेंड कर रखा है, बढ़ा रखा है, तो मतलब ये पूरा का पूरा ए बी और सी डी समांतर हो जाएगा, सिंपल भाषा में बोले तो। साथ ही ई ए जो है लंब है ए बी पे। अब यहाँ पे देखो ई ए जो है वो लंब है ए बी पे, यानी कि ये वाला जो कोण आपको दिखाई दे रहा है ये कितना हो जाएगा, 90 डिग्री हो जाएगा। यदि कोण बी ई एफ 55 डिग्री है, यहाँ पे देखेंगे बी ई एफ यानी कि ये वाला जो कोण है ना ये कितना है आपके पास में, 55 डिग्री है। तो एक्स वाई और जेड के मान जो है वो हमें ज्ञात करने रहेंगे, ठीक है। एक्स के, वाई के और जेड का मान जो है वो ज्ञात करना रहेगा। तो चलिए करते हैं। सबसे पहले आप यहाँ पे देखेंगे अपने पास में कि सी डी जो है वो भी ई एफ के पैरेलल है, है ना। सी डी जो है वो ई एफ के समांतर है, तो आप यहाँ पे कह दोगे कि ये इसके समांतर है, ये इसके समांतर है, तो तीनों आपस में समांतर हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं, स्टेप बाय स्टेप अपन यहाँ पे करेंगे। सबसे पहले आप यहाँ पे देखिए कि ये कोण 90 है और ये वाला जो कोण है ना ये भी 90 हो जाएगा। इसका कारण क्या है कि ए बी जो है वो अपने पास में ई एफ के समांतर है और ए ई जो है आपके पास में तिर्यक रेखा है। तो ये दोनों कोण जो है ना आपके पास में, ये दोनों कैसे हैं, अंतः कोण, सह अंतः कोण है, और सह अंतः कोण का योग कितना होता है, 180 डिग्री, ठीक है। तो आप यहाँ पे मान लीजिए इस कोण को अपन नाम दे देते हैं कोण एक, ये कोण एक है और ये जो पूरा का पूरा कोण है ना ये कोण दो है। तो आप यहाँ पे क्या बोलेंगे कि चूंकि अपने पास में ए बी जो है वो समांतर है किसके, ई एफ के, तो ऐसे में कोण एक प्लस कोण दो बराबर हो जाएगा 180 डिग्री। इसका कारण सह अंतः कोण, कोण एक कितना है आपके पास में 90 डिग्री, तो कोण दो का वैल्यू हमें पता लगाना है, 90 को इस तरफ ले जाएंगे तो कोण दो का वैल्यू भी कितना हो जाएगा, 90 डिग्री हो जाएगा। ये आपके पास में इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब ये कोण दो का वैल्यू आया है, अब हमें तो क्या करना है, इस z का वैल्यू निकालना है। तो कैसे निकाले, जरा यहाँ पे देखो, है ना, मैं थोड़ा सा मिटा रहा हूँ।
ठीक है, अब ये कोण दो, ये पूरा का पूरा कोण दो था। अब कोण दो जो है किससे बना है, एक तो इससे बना है कोण z और एक इससे बना है पचपन डिग्री से। तो यहाँ पे आप क्या बोलोगे कि कोण दो जो है वो क्या है आपके पास में, z प्लस पचपन डिग्री जो कि बराबर है किसके, नब्बे डिग्री के। तो z का वैल्यू कितना आ जाएगा, नब्बे में से पचपन गए तो आपके पास में आ जाएगा पैंतीस डिग्री। ठीक है, हाँ, तो z का वैल्यू जो है वो कितना आ चुका है, पैंतीस डिग्री। हमने एक आंसर जो है वो तो निकाल लिया। अब नेक्स्ट आप यहाँ पे देखेंगे हमें y और x निकालना रहेगा। अब यहाँ पे अपन आगे आते हैं, आगे अपन को क्या करना रहेगा, y का वैल्यू निकालना होगा। ठीक है, तो y का वैल्यू कैसे निकालेंगे ज़रा यहाँ पे आप देखेंगे। यहाँ पे ज़रा आप ऑब्जर्व करो कि अपने पास में ये वाली लाइन और ये वाली लाइन जो है समांतर है, ये आपके पास में तिर्यक रेखा हो जाएगा। ठीक है, ये तिर्यक रेखा हो जाएगा। तो ऐसे में आपको जो है यहाँ पे दो कोण प्राप्त होंगे, कौन कौन से, एक तो ये y वाला कोण हो जाएगा और एक ये पचपन डिग्री हो जाएगा। तो ये दोनों कैसे हैं, सयांत्य कोण हैं, तो इनका योग कितना होगा, एक सौ अस्सी डिग्री होगा। तो नेक्स्ट आगे अपन सॉल्व करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आप यहाँ पे बोलेंगे चूंकि अपने पास में आ, ये क्या है, सी डी समांतर है, ये मान लीजिए एक और बिंदु आपके पास में क्या ले लेते हैं अपन, जी ले लो, जी आपके पास में नहीं है नामकरण के लिए। तो आप यहाँ पे बोलेंगे कि सी जी जो है अपने पास में वो समांतर है किसके, ई एफ के, तथा तिर्यक कौन है आपके पास में, ई डी जो है वो तिर्यक है। तो ऐसे में कोण y, ठीक है, सिंपल y से दर्शा लेते हैं, y प्लस पचपन डिग्री जो है वो कितना हो जाएगा, एक सौ अस्सी डिग्री। इसका कारण क्या है, से कोण। तो y का वैल्यू कितना आ जाएगा, एक सौ अस्सी माइनस पचपन डिग्री, यानी कि y का वैल्यू आ जाएगा आपके पास में एक सौ पच्चीस डिग्री। ठीक है, तो ये y का वैल्यू आ चुका है। अब हमें x का वैल्यू निकालना है, तो ज़रा आप यहाँ पे देखो कि ये जो है समांतर है इसके सी जी के, और x और y जो है आपके पास में कैसे हैं, आ, ये संगत कोण हो जाएंगे, तो आपस में बराबर हो जाएंगे। संगत कोण को पहचानोगे कैसे आपके लिए, मैं एक बार डायग्राम बनाता हूँ ताकि आपको थोड़ी सी समझ में आए। ठीक है, यहाँ पे देखो तो ये आपके पास में क्या हो जाएगा, ये दोनों समांतर रेखाएं हैं, ये अंदर का कोण है, ये बाहर का कोण है, तो एक अंदर का कोण है, एक बाहर का कोण है, दोनों एक ही तरफ हैं, तो ये संगत कोण हो जाएंगे। तो अब x और y जो है वो बराबर हो जाएंगे, कारण क्या हो जाएगा, संगत कोण, तो दोनों का वैल्यू आपके पास में आ जाएगा। यहाँ पे रीजन जरूर मेंशन करिएगा, संगत कोण। तो इस तरह से जो अपन यहाँ पे इस क्वेश्चन को पूरा हल करने वाला है। तो एक बार यहाँ पे देख लीजिए, अब अपन आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट अपन आएंगे किसके ऊपर, प्रश्न नंबर एक पे आएंगे, प्रश्नावली छह पॉइंट दो के। वो अपने पास में क्या कहता है जरा समझने की कोशिश करते हैं। आकृति में आपको क्या दे रखा है, X और y के मान ज्ञात कीजिए और फिर दर्शाइए कि ए बी जो है समांतर है सी डी के। हमें दर्शाना है कि ए बी जो है वो समांतर है सी डी के, दिया हुआ नहीं है, दर्शाना है। तो यहाँ पे कौन सा कॉन्सेप्ट काम आएगा? अपन ने जो पढ़ा था ना कि अगर समांतर रेखाएँ होती हैं तो कोण बराबर हो जाते हैं। यहाँ पे हम उल्टा प्रयोग करेंगे, अगर कोण बराबर है तो रेखाएँ समांतर होंगी। हमने इस तरह की प्रमेय और अभिग्रह देखे थे, दोनों वाइस वर्सा उल्टे देखे थे एक बार। तो चलिए निकालते हैं, सबसे पहले एक्स और वाई का मान निकालते हैं, ठीक है। तो एक्स और वाई का मान अपन कैसे निकालें? वाई तो बहुत आसान है, सीधा शीर्षोभिमुख कोण है, तो यहाँ पे आप सीधा कर दोगे कि y बराबर कितना हो जाएगा 130 डिग्री, शीर्षोभिमुख कोण है। फिर नेक्स्ट आप देखिए कि अपने पास में ये जो है एक सीधी रेखा है, ये वाली, और ये सीधी रेखा है, सीधी रेखा के ऊपर आपको ये जो कोण x दिख रहा है और ये जो 50 डिग्री है, ये क्या बना रहे हैं आपके पास में, रैखिक युग्म बना रहे हैं, तो इनका योग कितना हो जाएगा 180 डिग्री। तो मान लीजिए इस 50 डिग्री वाले का अपन का कुछ नाम कर लेते हैं, कोण एक नाम दे देते हैं। तो आप यहाँ पे क्या बोलेंगे कि कोण एक प्लस एक्स जो है वो 180 डिग्री हो जाएगा। कारण जो है आप यहाँ पे रैखिक युग्म लिखेंगे, और कोण एक का वैल्यू कितना है आपके पास में 50 डिग्री, तो यहाँ पे आप लिखेंगे 50 डिग्री प्लस एक्स बराबर है 180 डिग्री के, तो एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा 130 डिग्री आ जाएगा, ठीक है, 130 आ जाएगा। अब x का वैल्यू तो 130 आया है और y का वैल्यू भी कितना है आपके पास में 130 है। तो आप यहाँ पे क्या देख रहे हो कि x और y जो है क्या है अपने पास में एकांतर अंत्य कोण है, और एकांतर अंत्य कोण बराबर है। अतः आप यहाँ पे बोलोगे कि AB जो है वो CD के पैरेलल है। तो आप यहाँ पे बोलोगे चूँकि अपने पास में कोण x बराबर है कोण y के, कैसे कोण है ये, एकांतर अंतः कोण है, अतः AB जो है वो समांतर होगा किसके, CD के। ये बात आप कहेंगे और इसके साथ ही अपना ये जो क्वेश्चन है इसका डिस्कशन पूरा हो चुका है, इतना ही है और कुछ नहीं। नेक्स्ट अपन आते हैं प्रश्न नंबर दो पे, क्या लिखा है आकृति 6.29 में यदि AB जो है वो समांतर है CD के, तो यहाँ पे अपन देखेंगे AB जो है वो कौन है, ये रहा, ये AB जो है इस CD के समांतर है और CD जो है EF के समांतर है, ये CD जो है EF के समांतर है। तो ऑब्वियसली अपन बोल देंगे, प्रमेय हमने पढ़ा था कि इसके इसके समांतर है तो ये तीनों आपस में समांतर हो गए, ठीक है। और y अनुपात z जो है वो तीन अनुपात सात है, तो y अनुपात z जो है तीन अनुपात सात आपको दे रखा है। नेक्स्ट, तो x का मान जो है वो हमें निकालना रहेगा। अब x का मान निकालना है, कैसे करें? सबसे पहले तो आप यहाँ पे देखिए अपने पास में कि ये y है, तो ये वाला जो कोण है ना, मान लीजिए इसका नामकरण मैं कर देता हूँ कोण एक, तो कोण एक और y जो है बराबर होंगे, इसका कारण क्या हो जाएगा, शीर्षोभिमुख कोण। तो आप यहाँ पे क्या बोलोगे, आ, सबसे पहले तो कि कोण एक जो है वो बराबर हो जाएगा y के, इसका कारण हो जाएगा शीर्षोभिमुख कोण, ठीक है, आप लिख लीजिएगा। अब नेक्स्ट आप यहाँ पे देखिए कि अपने पास में ये जो सी डी है और ये जो ई एफ है ये दोनों समांतर है। कोण एक और जेड जो है दोनों आपस में क्या है अपने पास में, आ, एकांत अंतः कोण है दोनों, और एकांतर अंत अपने पास में ये जो है दोनों सह अंतः कोण बनाएँगे, तो इनका योग जो है कितना हो जाएगा 180 डिग्री। तो आप बोलोगे चूंकि अपने पास में सी डी जो है वो समांतर है ई एफ के, तो ऐसे में कोण एक प्लस जेड जो है वो हो जाएगा 180 डिग्री और इसका कारण हो जाएगा सह अंतः कोण। अब कोण एक किसके बराबर है, वाई के, तो आप यहाँ पे लिखेंगे y प्लस जेड बराबर 180 डिग्री। अब नेक्स्ट यहाँ पे देखिए y अनुपात z जो है वो कितना देर का है आपको, तीन अनुपात सात देर का है, तो y का वैल्यू अपन क्या ले लेते हैं तीन, और z के साथ में भी अपन लिख लेंगे सात, और हमें कोई अचर भी लगाना पड़ेगा। हम इन जनरल अचर एक्स वाई जेड लगा लेते हैं, लेकिन यहाँ तो तीनों ही प्रयोग किए हुए हैं तो कुछ और लगा लो, m लगा लेते हैं। तो यहाँ पे जब भी अनुपात को खोलेंगे तो कुछ अचर लगाना पड़ेगा, तो तीन एम सात एम। अब वैल्यू रख दो, y का वैल्यू आपके पास में कितना आ रहा है तीन एम, तो यहाँ पे आप रखेंगे तीन एम। Z का वैल्यू आपके पास में कितना आ रहा है सात एम, वो रखेंगे, जो कि बराबर है किसके 180 डिग्री के। सात एम प्लस तीन एम कितना हो जाएगा दस एम बराबर हो जाएगा 180 डिग्री। एम का वैल्यू कितना हो जाएगा 180 बटे में दस, यानी कि एम का वैल्यू आ जाएगा 18 डिग्री। अब ये एम का वैल्यू आया है, क्वेश्चन ने हमें एक्स का वैल्यू पूछा है, अब वो अपन एक्स का वैल्यू निकालें, अपन क्या करते हैं पहले इसका y का और z का वैल्यू देख लेते हैं, ठीक है ठीक है। अब हम यहाँ पे क्या करते हैं, अब z का वैल्यू निकाल लेते हैं। तो z कितना है आपके पास में सात गुणा m, और m का वैल्यू कितना है आपके पास में अट्ठारह, एक सौ छब्बीस डिग्री आ जाएगा आपके पास में z का वैल्यू, ठीक है। अब नेक्स्ट आप यहाँ पे देखेंगे अपने पास में सिंपल ये देखो कि यहाँ पे ए बी जो है आपके पास में वो समांतर है किसके, ए बी जो है वो समांतर है इस ई एफ के, और यहाँ पे आपको जो है क्या दे रखा है, ये तिर्यक रेखा दे रखा है। ये कोण आपके पास में x है और ये वाला जो कोण है आपके पास में ये कितना हो जाएगा, z हो जाएगा। तो आप क्या देख रहे हो, ए बी समांतर है ई एफ के, चूंकि ए बी समांतर है ई एफ के, और तिर्यक रेखा कौन है आपके पास में, ये एल नाम दे दो इसका, एल जो भी है। तो x और y, x और z जो है बराबर हो जाएंगे आपके पास में, इसका कारण क्या हो जाएगा, एकांतर अंतः कोण। अब z का वैल्यू 126 डिग्री है, तो ऐसे में x का वैल्यू जो है वो भी कितना हो जाएगा 126 डिग्री। इस तरह से जो आप यहाँ पे अपना आंसर निकाल लेंगे, ठीक है। आई होप यहाँ तक आइडिया लगा होगा। अब अपन आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट अपने पास में क्या है, प्रश्न नंबर चार, वो अपने पास में क्या है, प्रश्नावली 6.2 का क्या लिखा है, आकृति 6.31 में यदि PQ जो है वो समांतर है ST के, ठीक है, ये है PQ और ये है ST और ये दोनों समांतर है। अब देखो यहाँ पे क्या छोटे छोटे टुकड़े दे रखे हैं, तो टुकड़ों में अपना काम कभी कभी हो नहीं पाता है। अगर आप इसको इस तरह से एक्सटेंड कर लेंगे, इस तरह से आगे बढ़ा लेंगे, तो भी आपके पास में ये पूरा का पूरा जो है इस पूरे के समांतर ही रहेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। इस तरह से अपने लिए सोचना आसान हो जाता है, ठीक है।
और आप चाहो तो इसको भी बढ़ा लेंगे, ज़रूरत पड़ेगी तो अपन इसको भी जो है इसके अंदर ऐसे डाल सकते हैं, पर अभी तो इतना बहुत है। अब देखते हैं आगे अपने पास में क्या लिखा है। यदि PQ जो है वो समांतर है ST के, ठीक है, तो ये PQ समांतर है ST के, मतलब ये पूरा एक दूसरे के समांतर हमने बना लिया। कोण PQR जो है 110 डिग्री है, PQR यानी कि ये वाला जो कोण है ना ये कितना देर का है 110 डिग्री, और कोण RST जो है वो 130 डिग्री है। RST ये वाला जो कोण है ये आपको कितना देर का है 130 डिग्री, ठीक है, हमें दिखाई दे रहा है। तो कोण QRS जो है वो हमें ज्ञात करना रहेगा। QRS यानी कि ये वाला जो कोण है ना ये आपको ज्ञात करना रहेगा। अब इस कोण को जो है अपन किस तरह से ज्ञात करेंगे वो अपने लिए मेन चैलेंज रहने वाला है, ठीक है। तो सबसे पहले तो आप यहाँ पे देखेंगे इसको अपन कैसे करें। अब यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन को अपन को हल कैसे करना है, बड़ा ही आसान है अपने पास में। मैं बस यहाँ पे अपन क्या करते हैं कुछ बिंदु के नाम कर लेते हैं। ये वाला जो बिंदु है ना, जैसे अपने पास में P Q R S T है, तो अपन क्या करते हैं इस वाले बिंदु को यू नाम दे देते हैं, ठीक है। ये वाला कोण तो 130 डिग्री था ही। अब ये वाला जो कोण है ना, इस कोण का नामकरण मैं क्या कर लेता हूँ, कोण एक नाम दे देता हूँ, ठीक है। और ये वाला जो कोण है इस कोण का नाम मैं क्या दे देता हूँ, कोण दो दे देता हूँ। ऐसा आपको पता है कि कोण एक और कोण दो जो आपस में बराबर हो जाएंगे, इसका कारण क्या है, शीर्षों में कोण है, लेकिन अपन कर लेते हैं क्योंकि अपने लिए थोड़ा सा सिंपल हो जाए चीज़ें करना। फिर नेक्स्ट आप यहाँ पे देखिए कुछ और अपन कोणों के नाम कर लेते हैं। अपन को ये वाला कोण निकालना है, इसका नाम अपन कोण तीन कर लेते हैं। ये वाला जो कोण है इसका अपन नाम कोण चार कर लेते हैं, और ये जो 110 डिग्री है ना इसको अपन कोण पाँच कर लेते हैं। अब देखो अपने लिए चीज़ें काफ़ी सिंपल होने वाली है। सबसे पहले तो आप यहाँ पे देखो ये जो कोण पाँच और ये जो कोण चार है ये एक सीधी रेखा पे स्थित है, रैखिक युग्म बना रहे हैं, इनका योग 180 डिग्री होगा। तो आप ये बोलेंगे कि कोण चार प्लस कोण पाँच बराबर है 180 डिग्री, रैखिक युग्म इसका कारण हो जाएगा। कोण पाँच का वैल्यू आपके पास में कितना हो जाता है 110 डिग्री हो जाएगा, जो कि बराबर है 180 डिग्री। तो कोण चार जो है वो कितना आ जाएगा, 180 में से 110 गया तो कितना बचेगा, 70 डिग्री। तो ये कोण चार का वैल्यू आ चुका है। अब नेक्स्ट आप यहाँ पे देखिए, अगर मैं कोण एक का वैल्यू निकाल लूंगा तो कोण दो मिल जाएगा, ठीक है, ये वाला। अब कोण एक निकाल लेता हूं, कोण एक कैसे निकालूं, आप यहाँ पे देखो ये जो आपके पास में देर का है ना ये एस टी और ये जो अपन ने पी क्यू था ये दोनों समांतर हैं, ठीक है। तो ये कोण एक है और ये वाला कोण जो है अपन इसको क्या करते हैं, कोण एक है, कोण चार पांच हो चुका है, इसको कोण छह ले लेते हैं। ये वाला जो कोण है ना इसको अपन कोण छह ले लेते हैं। तो आप यहाँ पे क्या बोलोगे कि कोण एक और कोण छह जो है दोनों क्या है अपने पास में, इन दो समांतर रेखाओं के बीच में है, दोनों अंतः कोण है और दोनों एक ही तरफ है, तो ये सह अंतः कोण हो जाएंगे, इनका योग 180 डिग्री हो जाएगा। तो आप ये बोलोगे अब कि भाई चूंकि अपने पास में PQ जो है वो समांतर है किसके, ST के, तो ऐसे में कोण एक प्लस कोण छः बराबर आ जाएगा 180 डिग्री, से अंत कोण इसका कारण हो जाएगा। कोण छः का वैल्यू अभी भी अपन को क्वेश्चन है देर का है 130 डिग्री, तो कोण एक प्लस 130 डिग्री बराबर आ जाएगा 180 डिग्री, तो कोण एक का वैल्यू 180 में से 130 गया तो कितना बचेगा 50 डिग्री। ये कोण एक का वैल्यू अपने पास में आ चुका है, ठीक है। अब कोण एक और कोण दो बराबर है, चूंकि कोण एक बराबर है कोण दो के और इसका कारण क्या हो जाएगा शीर्षाभिमुख कोण, तो ऐसे में कोण दो का जो वैल्यू है वो कितना आ जाएगा आपके पास में 50 डिग्री आ जाएगा, ठीक है। यहाँ तक कि तो मेरे ख्याल से बात समझ में आई होगी, सिंपल है। अब अपन आगे बढ़ते हैं, आगे देखेंगे। आगे अपने पास में देखिए आपको यहाँ पे जो है एक त्रिभुज दिख रहा होगा। त्रिभुज कौन सा वाला दिख रहा है, ये वाला दिख रहा होगा इस तरह से। ये है आपके पास में आर, ये है आपके पास में क्यू और ये आपके पास में है यू। ये वाला कोण क्या है आपके पास में, कोण चार है। ये वाला क्या है आपके पास में, कोण दो है, और ये वाला नीचे वाला क्या है, कोण तीन है। तो हमें कोण तीन निकालना है। त्रिभुज, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है, हमें इस बात की जानकारी है। तो आप इस बात का यहाँ पे प्रयोग कर सकते हो कि एंगल दो प्लस एंगल तीन प्लस एंगल चार बराबर होगा किसके, 180 डिग्री के। और इसका जो कारण है वो आपके पास में क्या हो जाएगा, त्रिभुज के सभी कोणों का योग 180 डिग्री हो जाता है, ठीक है। और यहाँ पे आप मेंशन करेंगे त्रिभुज क्यू यू आर में। अब कोण दो का वैल्यू अभी अपन ने निकाला है कितना है, 50 डिग्री है, तो यहाँ पे आप लिख लेंगे 50 डिग्री। कोण तीन का वैल्यू अपन ने निकाला है क्या, नहीं, वो तो अपन को निकालना रहेगा। और कोण चार का वैल्यू जो है वो कितना है, 70 डिग्री है। ये बराबर है किसके, 180 डिग्री के। 70 और 50 कितना हो जाएगा, 120 डिग्री हो जाएगा, प्लस एंगल तीन बराबर 180 डिग्री हो जाएगा। 120 को इधर ले आओ तो ऐसे में कोण तीन का वैल्यू 180 में से 120 गया तो कितना बचेगा, 60। अब ये तीन कोण तीन एक दो तो अपनी अपनी सुविधा के लिए लिखा है। क्वेश्चन की लैंग्वेज क्या है, कोण क्यू आर एस, तो हमें उस नाम में ही करना पड़ेगा। तो ऐसे में कोण क्यू आर एस जो है वो कितना आ जाएगा आपके पास में, 60 डिग्री आ जाएगा। और इस तरह से जो है अपन यहाँ पे इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो एक बार कंप्लीट लुक देख लीजिए, कोई दिक्कत हो तो बताइए इसमें, ठीक है। नेक्स्ट अपन आते हैं, तो इसमें साथ ही अपन प्रश्नावली 6.2 जो है उसका अपन डिस्कशन कर चुके हैं। अब नेक्स्ट अपन करेंगे प्रश्नावली 6.3 का। किसी त्रिभुज के कोणों का योग जो है वो 180 डिग्री होता है, ये अपने पास में प्रमेय है। वैसे अपन इस बात का प्रयोग पिछले वाले क्वेश्चन में कर चुके हैं, प्रमेय अब आई है, लेकिन हम क्या जूनियर क्लासेस में भी उसका यूज कर चुके हैं, इसलिए अपन ने पिछले वाले क्वेश्चन में यूज कर लिया, हम सिर्फ इसके भरोसे नहीं रहे, ठीक है। किसी त्रिभुज के कोणों का, ये कोणों नहीं है, कोण है, ठीक है, कोणों का योग जो है वो 180 डिग्री होता है। मान लीजिए आपके पास में एक त्रिभुज है ए बी सी, इसके अंदर तीन कोण है ए बी और सी, तो इनके कोणों का योग जो है वो 180 डिग्री होता है, ये अपन बात ले रहे हैं, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट अपने पास में क्या है, प्रमेय 6.1 क्या लिखा है, यदि एक त्रिभुज की भुजा बढ़ाई जाए, ठीक है, तो मान लीजिए आपके पास में ये एक त्रिभुज है, नामकरण कर लेते हैं पी क्यू आर, और इसकी ये वाली जो भुजा है इसको अपन ने बढ़ा लिया कहाँ तक, एम तक बढ़ा लिया।
ठीक है, यदि एक त्रिभुज की एक भुजा बढ़ाई जाए तो इस प्रकार बना बहिष्कोण, तो यहाँ पे जो बहिष्कोण बन रहा है ना, बाहर वाला कोण, ये वाला, इस प्रकार बना बहिष्कोण दोनों अंतः अभिमुख कोणों के योग के बराबर होता है। दोनों अंतः अभिमुख कोणों के योग के बराबर होता है। मान लीजिए कोण एक है, ये कोण दो है, ये कोण तीन है, तो ऐसे में आप क्या बोलोगे कि कोण तीन जो है ना, बहिष्कोण, वो बराबर होगा अंतः अभिमुख कोण के योग के, तो कोण एक प्लस कोण दो, ये आपके पास में आ जाएगा। ठीक है, दोनों अंतः अभिमुख कोणों इंटीरियर ऑपोजिट एंगल्स के योग के बराबर होता है। सिंपल सा प्रॉपर्टी है पर काफी काम का है। आगे आता है अपन किस पे, प्रश्नावली 6.3 के ऊपर। प्रश्न नंबर एक है, वो अपने पास में क्या लिखा है जरा समझते हैं। आकृति में त्रिभुज PQR की भुजाओं QP और RQ को क्रमशः, देखो QP ये रहा, QP और RQ ये रहा, RQ को क्रमशः बिंदुओं S और T तक बढ़ाया गया है। तो QR को T तक बढ़ाया है और जो आपके पास में QP है इसको S तक बढ़ाया गया, मतलब आगे तक खींच दिया ना, ये बात कह रहा है, तक बढ़ाया गया है। यदि कोण SPR बराबर 135 डिग्री है तो यहाँ पे आप देखेंगे कोण SPR, SPR यानी कि ये वाला जो कोण है ना आपके पास में, ये कितना हो जाएगा 135 डिग्री, और कोण PQT जो है वो 110 डिग्री है। PQT ये आपके पास में कितना हो जाएगा 110 डिग्री है। तो कोण PRQ ज्ञात कीजिए, कौन सा वाला, PRQ, यानी कि ये वाला जो कोण है ना, ये आपको पूछा जा रहा है। कैसे ज्ञात करेंगे, यहाँ पे अभी अभी अपन ने जो पढ़ा था ना प्रमेय 6.6 कि बहिष्कोण जो है अंतः अभिमुख कोणों के योग के बराबर होता है, इस बात का प्रयोग करेंगे। कैसे करेंगे, पहले आप यहाँ पे जरा देखिए, ये वाला कोण अपन को निकालना है, ठीक है। मान लीजिए ये कोण एक है, ये मान लीजिए कोण दो है, ये मान लीजिए आपके पास में कोण तीन है, और ये वाला जो है ये क्या मान लीजिए कोण चार है। अब जरा यहाँ पे देखिए, क्या आप कोण तीन का वैल्यू निकाल सकते हो क्या? बिल्कुल, कोण दो प्लस कोण तीन जो है सीधी रेखा पे स्थित है, रैखिक युग्म होंगे। तो आप यहाँ पे क्या बोलोगे कि कोण दो प्लस कोण तीन बराबर है 180 डिग्री के, इसका कारण लिखेंगे रैखिक युग्म। कोण दो का वैल्यू कितना है आपके पास में 110 डिग्री प्लस एंगल तीन बराबर है किसके 180 डिग्री। 110 को सीधे हाथ में ले जाएंगे तो एंगल तीन का जो वैल्यू है वो कितना आ जाएगा आपके पास में 70 डिग्री। तो एंगल तीन का वैल्यू 70 आ गया, एंगल एक अपन को निकालना है। अब देखना यहाँ पे ये बहिष्कोण हो गया, बहिष्कोण के अंत है अभिमुख कोण कौन हो जाएंगे, कोण एक और कोण तीन जो है अंत अभिमुख कोण हो जाएंगे इस बहिष्कोण के। तो अभी अभी हमने प्रमेय पढ़ी थी कि बहिष्कोण जो है अंत अभिमुख कोणों के योग के बराबर होता है। इसका मतलब ये है कि कोण चार जो है वो इस कोण तीन प्लस कोण एक के बराबर होगा। तो आप यहाँ पे बोलेंगे अब कोण चार जो है वो कोण एक प्लस कोण तीन के बराबर होगा, और यहाँ पे आप लिखेंगे बहिष्कोण लिख लेंगे, उसका प्रॉपर्टी हो जाएगा, ठीक है। अब सबका वैल्यू रख दो, आपका काम आसान है बड़ा। कोण चार का वैल्यू देखो कितना है, 135 डिग्री, तो यहाँ पे आप लिखेंगे 135 डिग्री। एंगल एक तो आपको निकालना था, एंगल तीन का वैल्यू कितना अभी अभी अपन ने कैलकुलेट किया है, 70 डिग्री, तो यहाँ पे आप लिखेंगे 70 डिग्री। 70 को इस तरफ भेजो तो 135 माइनस 70 डिग्री किसके बराबर है, कोण एक के, तो 30 और 30 पैंसठ, ठीक है, तो पैंसठ डिग्री आ जाएगा आपके पास में कोण एक का वैल्यू। लेकिन आंसर इसमें आपको नहीं छोड़ना है, क्योंकि क्वेश्चन ने अपन को एक दो तीन चार पाँच कोण नहीं दे रखे हैं, तो अपन ने अपनी सुविधा के लिए लिए हैं, हमें क्वेश्चन की भाषा में ही उसका जवाब देना पड़ेगा। तो क्वेश्चन की भाषा के हिसाब से है पी आर क्यू, तो आप यहाँ पे बोलेंगे कि कोण पी आर क्यू वो कितना हो जाएगा, पैंसठ डिग्री हो जाएगा। ये लीजिए आपका फाइनल आंसर। तो इस तरह से जो है अपन को इसको सॉल्व करना रहेगा। एक बार कंप्लीट लुक देख लीजिए, कोई दिक्कत होगी नहीं, ठीक है। अब अपन आते हैं किस पे, प्रश्न नंबर दो पे। प्रश्न नंबर दो अपने पास में क्या लिखा है जरा समझने की कोशिश करते हैं। आकृति में कोण x जो है वो बासठ डिग्री है, ठीक है। तो ये कोण x कौन सा है, ये वाला, ये पूरा का पूरा जो है आपको क्या दे रखा है, बासठ डिग्री दे रखा है, ये पूरा बासठ। और कोण एक्स वाई जेड जो है चौपन डिग्री है। अब यहाँ पे देखना एक्स वाई जेड, यानी कि ये पूरा का पूरा कोण जो है ना ये आपको चौपन डिग्री दे रखा है। यदि वाई ओ और जेड ओ क्रमशः त्रिभुज एक्स वाई जेड के कोण एक्स वाई जेड और कोण एक्स जेड वाई के समद्विभाजक है, तो वाई ओ जो है वो समद्विभाजक है कोण एक्स वाई जेड का। एक्स वाई जेड का समद्विभाजक कौन है, वाई ओ। समद्विभाजक मतलब इन दो कोण को बराबर दो हिस्सों में बांट दे, ठीक है, तो ये वाई ओ समद्विभाजक है। और आगे क्या लिखा है आपके पास में, जेड ओ जो है वो कोण X Z Y, X Z Y, इस पूरे कोण का समद्विभाजक कौन है, जेड ओ है, यानी कि वो उसे दो बराबर हिस्सों में बांटेगा, ये वाला कोण और ये वाला कोण। तो कोण O Z Y, O Z Y, यानी कि ये इस वाले कोण की बात कर रहा है, इस वाले कोण की। तो कोण ओ जेड वाई और कोण वाई ओ जेड ज्ञात कीजिए, वाई ओ जेड यानी कि ये वाला ज्ञात करना रहेगा, ठीक है। तो ये दो पर्पल वाले जो कोण हैं ये आपको निकालने रहेंगे। तो चलिए निकालते हैं, कैसे करेंगे। सबसे पहले तो आप यहाँ पे देखिए अपने पास में कि क्वेश्चन ने ही हमें एक जानकारी दी हुई है, बड़ी अच्छी जानकारी, कि ये कोण पूरा चौपन डिग्री है और वाई ओ जो है समद्विभाजक है। तो ये वाला जो कोण है ना और ये वाला कोण, ये दोनों आपस में बराबर हैं और टोटल के आधे आधे होंगे, तो टोटल चौपन है, तो ये कोण कितना हो जाएगा, सत्ताईस डिग्री हो जाएगा, और ये वाला जो कोण है ये भी कितना हो जाएगा आपके पास में, सत्ताईस डिग्री आ जाएगा। ये एक काम तो हो गया। नेक्स्ट आप यहाँ पे क्या करिए, इस कोण Z, ये जो पूरा का पूरा Z है ना कोण अपने पास में वाई जेड एक्स, ये पूरा बड़ा वाला, इसके बारे में हमें जानकारी नहीं है, तो अपन निकाल लेते हैं। कैसे निकालेंगे, तो आप यहाँ पे क्या बोलेंगे कि त्रिभुज एक्स वाई जेड में कोण x प्लस कोण y प्लस कोण z बराबर 180 डिग्री का tribhuj ka kon yog gun आप यहाँ पे कह दोगे। कोण x का वैल्यू बासठ डिग्री है तो यहाँ पे आप लिखेंगे बासठ डिग्री। कोण y मतलब ये पूरा का पूरा कितना है, चौपन डिग्री। कोण z वो हमें निकालना है, 180 डिग्री हो जाएगा। इसको जोड़ दो, चार और दो छः हो जाएगा, छः पाँच ग्यारह, एक सौ सोलह डिग्री प्लस कोण z बराबर है 180 डिग्री। तो कोण z का वैल्यू कितना हो जाएगा, 180 माइनस एक सौ सोलह यानी कि चौंसठ डिग्री आपके पास में आ जाएगा, ठीक है। तो कोण z का वैल्यू जो है आपके पास में कितना आ चुका है, चौंसठ डिग्री, ठीक है। अब पूरे कोण z का वैल्यू चौंसठ आया है और OZ जो है समद्विभाजक है, यानी कि ये कोण और ये कोण बराबर होगा, तो चौंसठ का आधा आपके पास में क्या आ जाएगा, चौंसठ का आधा कितना हो जाएगा, बत्तीस डिग्री और बत्तीस डिग्री, तो ये बत्तीस हो जाएगा और ये भी बत्तीस हो जाएगा। क्वेश्चन ने हमें बोला था कोण ओ जेड वाई निकालना, तो ओ जेड वाई अपने पास में आ चुका है। आते हैं आप यहाँ पे क्या बोलेंगे कि कोण ओ जेड वाई जो है वो एक बटा दो यानी कि आधा होगा कोण जेड का, कोण जेड चौंसठ डिग्री है तो बत्तीस डिग्री आपके पास में आ जाएगा कोण ओ जेड वाई। ये लीजिए, एक काम तो अपने पास में हो गया। अब नेक्स्ट आगे करते हैं। नेक्स्ट हमें क्या करना है, ये वाला कोण निकालना रहेगा, ठीक है। कौन सा, Y O Z, Y O Z ये वाला निकालना है। कैसे निकाले, आप यहाँ पे देखिए ना, एक त्रिभुज दिख रहा होगा आपको, त्रिभुज वाई ओ जेड, ये वाला कोण पता है सत्ताईस डिग्री है, ये वाला कोण पता है बत्तीस है, ये वाला निकालना है। त्रिभुज का कोण योग गुण लगा देंगे तो आप क्या बोलेंगे, तो आप ये बोलेंगे कि त्रिभुज ओ जेड वाई में सत्ताईस डिग्री प्लस बत्तीस डिग्री प्लस कोण ओ जेड वाई, नहीं Y O Z, Y O Z बराबर आ जाएगा 180 डिग्री। tribhuj ka kon yog gun आप यहाँ पे कह देंगे। अब इसको सॉल्व कर लो तो सात और दो हो जाएगा नौ, तीन दो पाँच हो जाएगा उनसठ, प्लस कोण वाई ओ जेड बराबर है किसके, 180 डिग्री। तो कोण वाई ओ जेड का वैल्यू आ जाएगा 180 में से उनसठ डिग्री गए तो आपके पास में आ जाएगा 121 डिग्री। तो कोण वाई ओ जेड जो है 121 डिग्री आपके पास में आ जाएगा। तो इस तरह से जो अपन इस क्वेश्चन को करेंगे। अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये बात रहती है अपने पास में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब आगे अपने पास में लास्ट क्वेश्चन है इस One-Shot का, वो अपने पास में क्या है, प्रश्न नंबर चार, प्रश्नावली 6.3 का क्या लिखा है, आकृति में यदि रेखाएँ पी क्यू और आर एस बिंदु टी पर, रेखाएँ पी क्यू, तो देखो पी क्यू ये रहा, आर एस ये रहा, बिंदु टी पर इस प्रकार प्रतिच्छेद करती हैं, तो वो कहाँ पे प्रतिच्छेद कर रही हैं, इस बिंदु टी पे प्रतिच्छेद कर रही हैं कि कोण पी आर टी बराबर 40 डिग्री। तो यहाँ पे देखना पी आर टी यानी कि ये वाला जो कोण है ना ये कितना है 40 डिग्री। एंगल आर पी टी वो पिचानवे डिग्री है, यहाँ पे देखेंगे आर पी टी यानी कि ये वाला कोण जो है वो पिचानवे हो जाएगा, और एंगल टी एस क्यू बराबर पिचहत्तर डिग्री है, टी एस क्यू यानी कि ये वाला जो कोण है ना ये कितना हो जाएगा पिचहत्तर डिग्री। तो एंगल एस क्यू टी ज्ञात करना है हमें, एस क्यू टी यानी कि ये वाला जो कोण है ना ये ज्ञात करने को कहा जा रहा है। मान लीजिए ये कोण एक है अपने पास में, सिंपल नामकरण कर लेते हैं अपन।
ठीक है, तो कैसे करेंगे आप यहाँ पे देखेंगे अपने पास में कि मैं क्या विचार कर रहा हूँ, ये मान लीजिए अपने पास में क्या है, कोण दो है, ये मान लीजिए कोण तीन है। अगर मैं ये कोण चार निकाल लूँगा त्रिभुज का कोणीय गुण निकाल के, तो ऐसे में मैं ये कोण पाँच निकाल पाऊंगा शीर्षाभिमुख कोण कह के, तो कोण पाँच आ जाएगा। इस पचहत्तर डिग्री को कोण छः मान लेते हैं, तो ये भी तो त्रिभुज है, इसमें त्रिभुज का कोणीय गुण लगा के एंगल एक निकाल लेंगे क्या? बिल्कुल। तो चलिए करते हैं। तो सबसे पहले आप क्या बोलेंगे, त्रिभुज आर पी टी में, तो आप यहाँ पे कहेंगे त्रिभुज आर पी टी में कोण दो तीन प्लस चार, कोण दो प्लस कोण तीन प्लस कोण चार बराबर है एक सौ अस्सी डिग्री। इसका कारण क्या हो जाएगा, त्रिभुज का कोण योग गुण, और एंगल दो का वैल्यू कितना है आपके पास में पचानवे डिग्री, एंगल तीन का वैल्यू कितना है आपके पास में चालीस डिग्री प्लस एंगल चार बराबर है एक सौ अस्सी डिग्री। पचानवे और चालीस कितना हो जाएगा एक सौ पैंतीस डिग्री प्लस एंगल चार बराबर एक सौ अस्सी डिग्री। अब एक सौ अस्सी में से एक सौ पैंतीस को घटाओगे तो आपके पास में आ जाएगा पैंतालीस डिग्री। ठीक है, तो ये एंगल चार आ चुका है। अब एंगल चार और एंगल पाँच तो बराबर है, चूंकि एंगल चार बराबर है एंगल पाँच के, इसका कारण क्या हो जाएगा, शीर्षाभिमुख कोण। ठीक है, तो एंगल पाँच जो है वो भी कितना हो जाएगा पैंतालीस डिग्री। ये हो चुका है आपके पास में। अब अपन आगे बढ़ते हैं। आगे आप देखेंगे अपने पास में एक और त्रिभुज है टी एस क्यू। तो आप यहाँ पे क्या कहेंगे कि त्रिभुज टी एस क्यू में एंगल एक प्लस एंगल पाँच प्लस एंगल छः, एंगल एक प्लस एंगल पाँच प्लस एंगल छः बराबर है एक सौ अस्सी डिग्री। त्रिभुज का कोण योग गुण, एंगल एक का वैल्यू तो हमें निकालना रहेगा, एंगल पाँच जो है वो अपने पास में कितना है पैंतालीस डिग्री है, और एंगल छः जो है वो आपके पास में कितना है पिचहत्तर डिग्री हो जाएगा। ठीक है, ये बराबर है एक सौ अस्सी डिग्री के। एंगल एक ऐसा का ऐसा, पिचहत्तर में पैंतालीस जोड़ोगे तो पिचहत्तर और पाँच अस्सी, अस्सी और चार एक सौ बीस बराबर एक सौ अस्सी डिग्री। तो एंगल एक कितना आ जाएगा, एक सौ अस्सी में से एक सौ बीस गया तो कितना बचेगा साठ डिग्री। एंगल एक तो हमने अपनी सुविधा के लिए नाम रखा है, आप क्या बोलोगे एंगल एस क्यू टी, तो एंगल एस क्यू टी बराबर आ जाएगा आपके पास में कितना साठ डिग्री। तो इस तरह से जो है अपने पास में यहाँ पे फाइनल आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो ये आपके पास में पूरा सोल्यूशन हो जाएगा इस तरह से एंगल एस क्यू टी। ठीक, मुझे उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा। तो मुझे उम्मीद है आज का ये सेशन लगा होगा आपको शानदार, पर फिर भी मन में किसी भी तरह की शंका तो अपने पास में कमेंट बॉक्स है ना यार, आप अपना वहाँ पे डाउट जो है वहाँ पे डाल सकते हैं, और मेरी तरफ से कोई डिस्कशन करना चाहते हैं तो वो भी आप वहाँ पे कर सकते हैं। तो इस सेशन के लिए फिर से थैंक यू वेरी मच, मिलते हैं नेक्स्ट One-Shot में, बाय।